नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel job vacancy updates के अंदर। और आज आपके लिए बहुत बढ़िया recruitment अपडेट लेकर आया हूं जो कि शिक्षा विभाग में निकल के आ चुका है और इसके अंदर टीचर की वैकेंसीज आउट करी गई हैं। कैसे आप अप्लाई करेंगे, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। और इसके अंदर आपकी सैलरी बहुत अच्छी रहने वाली है। और अगर मैं पोस्ट की बात करूँ तो तेरह हज़ार प्लस वैकेंसीज जो है वो आउट करी गई हैं। कैसे अप्लाई करना है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। ऑल इंडिया से आप कहीं से भी आप इसके लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। फर्स्ट टाइम चैनल पर आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा दीजिएगा, जिससे आपको हर एक recruitment अपडेट आपके मोबाइल में मिलता रहे और आप समय रहते इसके लिए अप्लाई भी कर पाएँ। वैकेंसीज़ की बात करूं तो और बहुत सारी वैकेंसीज़ हैं जो कि आउट कर दी गई हैं, जिनको आप हमारी वेबसाइट जो कि triple W dot Clori dot com पर जाके चेक कर सकते हैं और चेक करके आप इसके लिए अप्लाई जो है कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूँ recruitment अपडेट की ओर और वहीं पर जाके बाकी की इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करता हूँ। ये जो वैकेंसीज़ हैं, सबसे पहले अगर मैं बात करूं केवीएस की तरफ से आउट की गई हैं और इसके अंदर total number of post exact बात करूं तो thirteen thousand four hundred four vacancies जो हैं वो आउट करी गई हैं। नोटिफिकेशन ऑलरेडी रिलीज़ कर दिया गया है। लास्ट डेट की बात करूं 26 दिसंबर 2022 तक का इसके लिए आराम से अप्लाई कर सकते हैं और मेल एंड फीमेल दोनों ही कैंडिडेट एलिजिबल हैं और अप्लाई इसके लिए कर पाएंगे। एडवर्टीजमेंट नंबर की बात करूं sixteen slash two zero double two इसका एडवर्टीजमेंट नंबर है। और अगर बात करें पोस्ट की इसके अंदर तो सबसे पहले जो पोस्ट आउट की गई है वो है पीजीटी की, जिसके अंदर 1409 पोस्ट जो है आउट की गई हैं। टीजीटी की है three thousand one hundred seventy six post जो है वो आउट करी गई हैं। नेक्स्ट पीआरटी की है जिसके अंदर six thousand four hundred fourteen सबसे ज़्यादा पोस्ट जो है इसी के अंदर आउट की गई हैं। पीआरटी म्यूज़िक की वैकेंसीज हैं 303 वैकेंसीज हैं। प्रिंसिपल की 239 वैकेंसीज आउट करी गई हैं और इसके अंदर वाइस प्रिंसिपल की दो है टू हंड्रेड थ्री वैकेंसीज हैं। लाइब्रेरियन की 355 वैकेंसीज जो है वो आउट करी गई हैं। फाइनेंस ऑफिसर की बात करूँ तो 6 वैकेंसीज टोटल जो है वो आउट की गई हैं। असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की 156 है। जूनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट एलडीसी की 702 है। सीनियर सेक्रेटरी असिस्टेंट की यूडीसी की 322 है। असिस्टेंट इंजीनियर की 2 वैकेंसीज हैं। हिंदी ट्रांसलेटर की 11, स्टेनोग्राफर ग्रेड 2 की 54 वैकेंसीज जो हैं वो आउट की गई हैं। क्वालिफिकेशन की बात करूं तो twelfth graduate, post graduation, BE, B Tech, B com, M com, C A, B Ed और डी एल डी कई किया हुआ आपने तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। अलग अलग पोस्ट वाइज जो है क्वालिफिकेशन उन्होंने नोटिफिकेशन में मेंशन की हुई है, वहाँ पे आप जाके चेक कर सकते हैं। लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिया है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ इस पर सिलेक्शन प्रोसेस की, जो कि सबसे ज़्यादा कंफ्यूजिंग रहेगा आपके लिए। सबसे पहले तो आपका एक रिटन एग्जाम होगा, उसके बाद जिस भी पोस्ट के लिए स्किल टेस्ट रिक्वायर्ड है वही हो उसी पोस्ट के लिए होगा, जैसे L D C, U D C हो गया उनके लिए। अदरवाइज़ आपका सीधा इंटरव्यू होगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के थ्रू आपका जो है सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा। मेडिकल एग्जामिनेशन भी आपका होगा कुछ एक पोस्ट के लिए।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं इसके लिए आपको पे क्या करना है, मतलब फ़ी क्या पे करनी है, तो इसके अंदर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए थाउजेंड रुपीज़ है। टोटल थाउजेंड पोस्ट इसके अंदर जो थाउजेंड रुपीज़ आपको पे करने होंगे अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से हैं। Other category SC ST PWD candidate को किसी तरह की कोई भी एप्लीकेशन फ़ी जो है आपको पे नहीं करनी है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं अप्लाई करने के लिए, ये आप लिंक देख पा रहे हैं, पहला ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म का है। सेकंड अगर मैं बात करूं शॉर्ट नोटिफिकेशन अभी आउट किया गया है और साथ ही के साथ इसका जो नोटिफिकेशन पीडीएफ जो है दोनों ही मैंने आपको दे दिए हैं, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं। यहाँ से डाउनलोड करके सबसे पहले नोटिफिकेशन चेक कीजिएगा, फिर उसके लिए ऑनलाइन अप्लाई ज़रूर से कर लीजिएगा। ये पूरा नोटिफिकेशन मैंने आपको प्रोवाइड कर दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में ऑलरेडी है। फिर भी आपको कोई डाउट है आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आपके लिए इसी तरह से नोटिफिकेशन लेकर आता ही रहूँगा। सो ये था आज का नोटिफिकेशन। तो अब मैं आपको मिलूंगा नए नोटिफिकेशन के साथ नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए धन्यवाद जी।